हाँ, तो आज हम देखेंगे Thermal Engineering में जो आपका Universal Gas Constant होता है और कैरेक्टरिस्टिक गैस इक्वेशन यानी सार्वत्रिक गैस स्थिरांक और विशिष्ट गैस समीकरण या जिसे आप लोग सामान्य गैस समीकरण बोल सकते हैं, तो उसको हम पूरा देखेंगे। इसका पूरा डेरिवेशन किया जाएगा, आप लोगों को फिगर सहित पूरा सॉल्व कराया जाएगा। और आपसे हम ये बात बता देते हैं, ये जो क्वेश्चन है आपका सार्वत्रिक गैस स्थिरांक, यह आपके एग्जाम में पिछले बार पाँच नंबर में पूछा भी गया था। और एक बात और है, डिप्लोमा में जो क्वेश्चन रिपीट होते हैं वही बार-बार पूछे भी जाते हैं। अधिकतर अगर चांस होता है तो अस्सी परसेंट चांस रिपीटेड क्वेश्चन की ही होते हैं। हम आपको एग्जाम टाइम में आपको हम प्रोवाइड करा देंगे क्वेश्चंस, जिसे पढ़कर आप लोग आसानी से क्लियर कर लेंगे। तो इन सब के बारे में अभी हम आगे बताएंगे। इसके पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, ताकि इसी तरह की वीडियो आपको रेगुलर जो नोटिफिकेशन आता है वो आपको जल्दी से जल्दी मिला करे और वो वीडियो सबसे पहले आप तक भी पहुंचा करे। तो चलिए आज देखते हैं चैप्टर सेकंड का पार्ट टू। अभी जितना भी सब्जेक्ट हमने पढ़ाया है सबसे पीछे आपका थर्मल ही है, लेकिन इसे हम जल्द ही आगे बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं। जितना जल्दी हो पा रहा है हम वीडियो प्रोवाइड करा रहे हैं। तो देखिए ये क्या होता है Universal Gas Constant, इसके बारे में हम समझाते हैं। तो देखिए इसका हिंदी जो होता है वो होता है सार्वत्रिक गैस स्थिरांक। क्या होता है? सार्वत्रिक गैस स्थिरांक। इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा, सुनकर नोट डाउन कर लीजिए। तो देखिए इसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा एवोगाड्रो का नियम भी, मोल के बारे में पढ़ना पड़ेगा। तो पिछली वीडियो जो थर्मल की आई थी, बहुत दिन पहले आई थी, उसमें हमने आपको मोल के बारे में बताया था, एवोगैड्रो नंबर के बारे में बताया था। तो वो दोनों टॉपिक जो है उसे आप लोग जाकर पढ़ लें। चैनल पर आप लोग प्लेलिस्ट चेक कर लें, Thermal Engineering नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें से जाकर आप लोग इन दोनों टॉपिक्स को ध्यान से पढ़ें, तभी आपको सार्वत्रिक गैस स्थिरांक यानी Universal Gas Constant के बारे में समझ में आएगा। तो इसको हम सॉल्व कैसे करते हैं? इसको सॉल्व करने के लिए आपको सहारा लेना पड़ता है किसका? किसका सहारा लेना पड़ता है? जो आपका जनरल गैस इक्वेशन होता है, यानी जो सामान्य गैस समीकरण होता है वो क्या होता है? वो आपका होता है P V is equal to M R T. यही तो आपका जनरल गैस इक्वेशन होता है। तो इसी का डेरिवेशन भी हम इसमें देखेंगे। वही जो है आपका विशिष्ट गैस समीकरण, इसी को ही हम जनरल गैस इक्वेशन भी बोलते हैं। तो चलिए इसका डेरिवेशन स्टार्ट करते हैं Universal Gas Constant का। आपको पता है कि जो सामान्य गैस का समीकरण होता है वो होता है P V is equal to M R T. इसी को लेकर हम पूरा सॉल्व करेंगे। तो आपको कैसे पता चलेगा कि सार्वत्रिक गैस स्थिरांक होता क्या है और हम किस रास्ते से चलें कि हम अपने मंजिल पर पहुंच जाएं? तो आपको लाना है R zero is equal to eight point three one four kilo joule per K G उसके बाद मोल केल्विन, इतना लाना है। या आप लोगों को एक बात और ध्यान रखना है, या आपका अगर लास्ट में आ जाता है eight point three one four upon M kilo joule per K G kelvin, तब आपका यह समझ लीजिए Universal Gas Constant प्रूव्ड हो जाता है। तो इसको लाना है तो उसको हम कैसे निकालेंगे, पूरा डेरिवेशन आप लोग देखिए। तो उसके लिए सबसे पहले जो जड़ है वो है P V is equal to M R T, यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। तो इसे हम आगे क्या लिख सकते हैं, आप लोगों को हमने अभी अभी बताया था कि आप लोग मोल और एवोगाड्रो का नियम पढ़ लीजिए, तभी आप लोग आसानी से पढ़ पाएंगे। तो देखिए P V is equal to M R T है, या आप लोग क्या लिख सकते हैं, या आप लोग लिख सकते हैं P V is equal to small N capital M R T. कैसे, क्योंकि हमने आपको ये बताया था कि जो एवोगाड्रो और मोल होता है उसको पढ़ लीजिएगा। तो मोल में जो आपका एन होता है, यानी मोलों की संख्या एन इज इक्वल टू होता है स्मॉल एम बटे कैपिटल एम, ठीक। तो यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पर आपको स्मॉल एम दिख रहा है, तो small M is equal to क्या हो जाएगा, एन इंटू कैपिटल एम इस फार्मूले से। तो उसकी जगह स्मॉल एम की जगह हमने लिख दिया small N into capital M, बस इतना ही चेंज हुआ। तो किसका प्रयोग किया गया है, हम मोल का, यानी ये जो एन है स्मॉल एन है वो क्या है, मोलों की संख्या है, ठीक। यानी P V is equal to आपका आ गया था शुरू शुरू में एम आर टी, और इन सब के बारे में भी देख लेते हैं। तो यहाँ से P V is equal to आपका आ गया एन एम आर टी। कहाँ से आया है, क्योंकि आपको पता है जो स्मॉल एम होता है is equal to N capital M होता है मोलों की संख्या से। और यहाँ पर जो पी है यह आपका प्रेशर है, वी जो है आपका वॉल्यूम है, एम जो है स्मॉल एम जो होता है वो आपका होता है ठोस का द्रव्यमान होता है, आर जो होता है वह गैस कांस्टेंट होता है, टी जो होता है वो टेम्परेचर होता है। सबके बारे में थोड़ा थोड़ा बता दिया। अब इसी को हम और आगे सॉल्व करते हैं, या आप लोग इसको और आगे लिख सकते हैं P V is equal to N को इधर कर लिया, एम इंटू आर और टी को इधर कर लिया। इसको ऐसा क्यों किया, क्योंकि जो कैपिटल एम इंटू आर होता है वह होता है आर नाट के बराबर, आर नाट के बराबर होता है, जिसे आप लोग सार्वत्रिक गैस स्थिरांक भी बोल सकते हैं। तो आर नॉट क्या है, एम इंटू आर क्या है, तो आर के बारे में हमने बताया कि इसे आप लोग सार्वत्रिक गैस नियतांक भी बोल सकते हैं, जो आर जीरो है उसे भी आप लोग सार्वत्रिक गैस नियतांक या स्थिरांक आप लोग बोल सकते हैं। तो इसमें कन्फ्यूज़न मत रहिएगा, कन्फ्यूज मत होइएगा, ओके। तो इतना हो गया। और जो कैपिटल एम है, जो आपका कैपिटल एम है वह आपका आणविक द्रव्यमान होता है या आणविक भार होता है। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं P V is equal to N into R zero T, R zero T. क्यों? क्योंकि जो आर जीरो है is equal to M into R होता है। हमने आपसे बताया था एवोगाड्रो का नियम, मोल के बारे में पढ़िएगा तो आपको थोड़ा समझ में जरूर आएगा। तो आपको मिल गया P V is equal to N R naught T या आर जीरो टी। अब इसके आगे क्या करना है उसको देख लेते हैं। तो आपको मिला P V is equal to N R naught या आर जीरो टी, इतना मिल गया। अब इसको थोड़ा और चेंज करते हैं, तो कैसे चेंज करेंगे, यहाँ से P इंटू वी बट्टे स्मॉल एन को इस तरफ लाएंगे तो बट्टे एन हो जाएगा, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा आर जीरो टी। या इसे आप लोग लिख सकते हैं P into V mole, P into V mole is equal to R zero T. अब ये क्यों हो गया, यहाँ पर वी मोल क्यों हो गया, तो हम बार बार आपसे कह रहे हैं कि थोड़ा सा मोल के बारे में भी पढ़ लीजिएगा। वी मोल क्या है, वी मोल मतलब एक जो मोलर आयतन होता है, आपको हमने पढ़ाया था मोलर आयतन, मोलर आयतन के बारे में बताया था। तो मोलर आयतन बराबर क्या होता है, यानी V mole is equal to होता है कैपिटल वी बटे एन मीटर क्यूब पर किलोग्राम मोल। तो इसलिए हमने वी बाई एन की जगह लिख दिया वी मोल, बस इतना ही चेंज हमने किया है। उसके बाद उसके बाद जब इसे हम और आगे सॉल्व करेंगे तो यहाँ से आपका क्या आने, तो आपको तो यहाँ तक समझ में आ ही गया होगा, यहाँ तक तो समझ में आ गया P into V by N is equal to R zero T. V by N कैसे आया है आपको हमने बताया, अभी जस्ट बताया था कि V mole is equal to होता है capital V by small N. अब ये क्या होता है, ये जो है आपका मोलर आयतन होता है, मोलर आयतन is equal to V by N होता है। इसलिए यहाँ पर जो आपका वी बाई एन है उसकी जगह हम लोग लिख सकते हैं P into V mole is equal to R zero T. ठीक, तो यहाँ से हमें आर जीरो को निकालना है, तो यहाँ से आप लोग कर लेंगे R zero is equal to P into V mole upon T, यानी मोलर आयतन अपॉन टी। इतना आ गया, इतना आ गया। आप लोग इतना भी लिखकर छोड़ सकते हैं, लेकिन आपके एग्जाम में जो है ना इन सब की वैल्यू नहीं दी जाती है, सीधे एक आर या आर जीरो की वैल्यू निकल कर आती है, जो आपके एग्जाम में न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसमें इसको लिखना पड़ता है। तो आइए और आगे देखते हैं, पहले आप लोग इसको नोट डाउन कर लीजिए। तो यहाँ से आपको एक इक्वेशन मिल गया R zero is equal to P V mole upon T, इतना मिल गया है, इतना आपको मिल गया है। अब अब क्या करना है, एक अब इन सब की वैल्यू पुट करना है, पी की वैल्यू, वी की वैल्यू, टी की वैल्यू। तो एक ये सब वैल्यू जो है कांस्टेंट एक पहले से ही मान ली गई हैं, पहले से ही कांस्टेंट वैल्यू मानकर हम आर जीरो की वैल्यू निकालेंगे, यानी सार्वत्रिक गैस स्थिरांक की वैल्यू निकालेंगे। तो देखिए one atmospheric pressure is equal to होता है one point zero one three two five bar होता है।
या इसे आप लोग बोल सकते हैं one point zero one three two five into ten के power five newton per metre square होता है। और जो मोलर आयतन होता है उसको हमने तो पहले ही निकाल कर बताया था, V mole is equal to हो जाएगा बाईस पॉइंट फोर मीटर क्यूब होता है। और जो टेम्परेचर होता है केल्विन में होता है दो सौ तिहत्तर केल्विन। इतना आपको हमने निकाल कर पहले भी बता दिया है पिछले वीडियो में थर्मल के। तो ये सब जो वैल्यू आई हैं इसको हम इस इक्वेशन में पुट करेंगे किसमें, R naught is equal to P V mole upon T में। तो आइए इन सभी वैल्यूज को पुट करते हैं। तो आप लोग एक बार ध्यान से इन सबको नोट कर लीजिए, जैसे जैसे हम पुट कर रहे हैं आप लोग भी रखिए और अपना आगे का सॉल्यूशन लीजिए। देखिए आपका क्या आएगा, R zero is equal to क्या था, पी। तो पी की जगह हम लिख रहे हैं one point zero one three two five into ten के power five into P mole यानी बाईस दशमलव चार बटे टी यानी दो सौ तिहत्तर। तो टोटल इसको सॉल्व कर लेंगे तो आपका आएगा आठ हज़ार तीन सौ चौदह जूल पर के जी मोल केल्विन आ जाएगा, इतना आ जाएगा। इन सब का जो मात्रक है उन सबको भी रख लीजिएगा तो इतना आपका आ जाएगा। तो यह जूल है तो इसको किलो जूल में जब बदलेंगे तो R zero is equal to आएगा eight point three one four kilo joule per K G mole kelvin, इतना आ जाएगा, इतना आ जाएगा। तो यहाँ से आप लोग इसको यहाँ सबसे ऊपर लिख लीजिए एक बार फिर से, R zero is equal to eight point three one four kilo joule per K G mole kelvin. यहाँ इसे आप लोग लिख सकते हैं R is equal to eight point three one four बटे M kilo joule per K G kelvin बोला था ना हमने। तो आर जीरो यहाँ पर आर के बराबर हो गया। तो यहाँ पर जो एम है वो इज इक्वल टू आपका होता है आणविक द्रव्यमान, हमने बताया था हमें जो है आपका आणविक द्रव्यमान है, और जो आर है यही सार्वत्रिक गैस नियतांक या मोलर गैस नियतांक होता है। तो आपको यहाँ पर एक बात नहीं समझ में आया होगा, क्या नहीं समझ में आया होगा कि बटे एम क्यों हो गया और यहाँ से मोल गायब कैसे हो गया। देखिए इतना जो आ गया है, जो आपका इतना आ चुका है, ये जो मात्रक आ चुका है इतना तो आप लोग नोट डाउन कर ही लेंगे। और बटे बटे क्या करेंगे, बटे क्या करेंगे, यम, यम जो है आपका मोलर द्रव्यमान है यानी आणविक द्रव्यमान है। क्या है यह, आणविक द्रव्यमान है। तो इसको क्या करेंगे, या आणविक भार है, तो kilo joule per KG mole kelvin में यम की जो मात्रक है यानी यम का जो मात्रक होता है वो होता है kilo joule per kilo joule mole होता है। तो इससे जब भाग देंगे तो किलो जूल से किलो जूल कट जाएगा, मोल से मोल कट जाएगा, तो आपका क्या बचेगा, केवल किलो जूल पर केजी केल्विन ही तो बचेगा। तो इस प्रकार से आपका यह Universal Gas Constant सॉल्व हो जाएगा। तो आगे आइए देखते हैं हम लोग जनरल गैस इक्वेशन यानी सामान्य गैस समीकरण क्या होता है।
तो यह है आपका सामान्य गैस समीकरण। प्राय अगर देखा जाए तो जो सामान्य गैस समीकरण होता है वो आपका जो बायल्स लॉ होता है और चार्ल्स लॉ जो होता है उसी का एकदम संयुक्त रूप है। अगर हम बायल्स लॉ और प्लस कर दें चार्ल्स लॉ, दोनों को अगर मिला दें तो आपका जनरल गैस इक्वेशन जो है वह तुरंत निकल कर आपके सामने आ जाएगा। तो इन दोनों को आइए मिलाते हैं और अपना जो सामान्य गैस समीकरण है उसको निकालते हैं। और इस समीकरण के द्वारा हम क्या करते हैं, इस समीकरण के द्वारा हम किसी गैस का जो टेम्परेचर होता है, प्रेशर होता है और वॉल्यूम जो होता है, इन तीनों में संबंध भी ज्ञात करते हैं। और हाँ, जो संबंध ज्ञात कर लेंगे ना तो उस पर न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी आते हैं छोटे-छोटे, तो उसको भी हम सॉल्व कराएंगे आपको। तो आइए सबसे पहले इसको देखते हैं। तो सबसे पहले आप लोग ध्यान दीजिए फिगर पर। फिगर पर यह प्रेशर लाइन है और यह आपकी वॉल्यूम लाइन है, ठीक। और यह मान लीजिए पॉइंट वन है, यह पॉइंट आपका टू है, यह पॉइंट आपका थ्री है, वन टू थ्री हो गया। ये जब आपकी सीधी लाइन है तो इसका मतलब यहाँ पर प्रेशर क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया। और यहाँ पर जो आपका ऐसे वक्र दिखाया गया है तो इस पर इसका मतलब ये हो गया, जब आप लोग प्रोसेस पढ़ेंगे अगले चैप्टर में तो इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पर जो आपका टेम्परेचर है वो क्या है, कांस्टेंट है। यानी टेम्परेचर क्या है यहाँ पर कांस्टेंट, कांस्टेंट को दिखा रहा है, यानी यहाँ टेम्परेचर जो है वह कांस्टेंट है। तो इसे आप लोग बोल सकते हैं P बराबर से वो आपका स्थिर दाब प्रक्रम होता है, और जो यहाँ दूसरी वाली लाइन है जहाँ आपका टेम्परेचर कांस्टेंट है उसे आप लोग स्थिर ताप प्रक्रम Hindi में बोल सकते हैं। यानी यहाँ पर P1 is equal to P two हो जाएगा, और यहाँ पर जो T है ना, यहाँ पर T is equal to constant है, तो यहाँ T two is equal to T three हो जाएगा। कैसे होगा उसको अभी हम बताते हैं। चलिए आप लोग पहले पूरा फिगर बना लीजिए, उसके बाद सही से आगे समझिए। तो फिगर एक बार फिर से लिख लीजिए, ए हो गया P, ए हो गया P, ए हो गया वन टू थ्री। यहाँ पर प्रेशर कांस्टेंट यानी P is equal to C, यहाँ टेम्परेचर कांस्टेंट यानी T is equal to C, ठीक, इतना हो जाएगा। जो ये टेढ़ी लाइन आपको दिखाई गई यहाँ, इसका मतलब यहाँ पर टेम्परेचर क्या है, कांस्टेंट है। ये सब आप लोग आप आगे प्रोसेस पढ़ेंगे, थर्मोडायनेमिक प्रोसेसेज हैं, सात या आठ प्रोसेस हैं, तो उसमें आपको समझाया जाएगा कि टेम्परेचर कहाँ कांस्टेंट होता है, प्रेशर कब कांस्टेंट होता है, तो उसका पूरा डेरिवेशन भी कराया जाएगा। तो देखिए यहाँ पर जो गैस की अवस्था है वन पॉइंट जो आपको दिख रहा है, आपको यहाँ पर वन पॉइंट दिख रहा है। यहाँ से गैस की जो अवस्था है किस प्रकार से चेंज हो रही है, एक से यह किस प्रकार से थ्री में चल जा रही है, और इस दौरान जो गैस है वह किस किस पथ का अनुसरण कर रही है, वह एक से लेकर दो और दो से लेकर तीन तक के पथ का अनुसरण कर रही है। आपको इस फिगर में वो सब दिखाया गया है। और हमने आपको बताया था पथ क्या होता है, प्रोसेस क्या होता है, साइकिल क्या होता है। जो थर्मल में वीडियोज पड़ी हुई हैं आप लोग वहाँ से जाकर वीडियो ओपन जरूर कीजिएगा।
अब आप मान लेंगे जो आपका पॉइंट वन है, जो आपका पॉइंट वन है, पॉइंट वन पर जो पॉइंट वन है, इस पर जो दाब आपने माना वह मान लिया आपने पी वन है, वॉल्यूम मान लिया वी वन है, टेम्परेचर क्या मान लिया टी वन है। इसी प्रकार पॉइंट टू पे आपने माना प्रेशर हो गया पी टू, वॉल्यूम हो गया पी टू, टेम्परेचर हो गया टी टू। इसी प्रकार आप लोग यहाँ पॉइंट थ्री पर मान लेंगे, प्रेशर हो गया पी थ्री, वॉल्यूम हो गया वी थ्री और टेम्परेचर हो गया क्या T three, P three V three and T three. तो हम एक से दो यानी पथ जो आप लोग आगे बढ़े हैं, यहाँ एक से दो और दो से तीन जो आपका पथ है, इन सबको अलग-अलग निकालेंगे, उसके बाद हम आगे का सॉल्व करेंगे। तो आप लोग इसे पूरा नोट डाउन कर लीजिए कि मान लिया पॉइंट एक पर दाब जो है वह पी वन है, वॉल्यूम पी वन है, टेम्परेचर टी वन है। इसी प्रकार पॉइंट टू पर यहाँ पर पॉइंट टू है, उसी प्रकार पॉइंट थ्री पर भी हमने किया है। ओके, अब आइए आगे हम देखते हैं। तो यहाँ पर पी वी, यहाँ पर आपका P is equal to C, यहाँ T is equal to C, one two three, ये तो था, इसी को सॉल्व करना है। तो अब हम मानेंगे जो पथ है, पथ है आपका वन से लेकर टू तक के दौरान, यानी जो आपका नियत दाब है, यानी जो आपका टेम्परेचर यहाँ पर कांस्टेंट है, सॉरी प्रेशर आपका कांस्टेंट है, एक से दो तक देखिए प्रेशर कांस्टेंट है, प्रेशर कांस्टेंट है, यही तो प्रेशर है आपका, प्रेशर यही तो है। तो आपका क्या दिख रहा है, यह आपका कांस्टेंट दिख रहा है, यानी ये एक सीधी लाइन है। कुछ लोगों को तो ये भी नहीं समझ में आएगा कांस्टेंट है कैसे। तब जब आप लोग चार्ल्स लॉ बॉयल्स लॉ पढ़े ही नहीं है तो कहाँ से समझ में आएगा। इसलिए कह रहे हैं पिछला वीडियो देखिए, उसमें हमने बॉयल्स लॉ चार्ल्स लॉ के बारे में बताया है कि कौन सी लाइन किसको कांस्टेंट प्रदर्शित करती है। और हाँ, थर्मल में जो लाइन है ना, यही सबको भ्रम भी कर देती है कि कौन सी लाइन क्या है, कौन सी लाइन क्या है। इसलिए आप लोग क्रम से वीडियो देखा जरूर करें। ये जो है प्रेशर को कांस्टेंट दिखा रही है। तो एक से दो के दौरान नियत ताप पर आपका क्या होगा, जब आपका प्रेशर कांस्टेंट होता है तो कौन सा रूल फॉलो होता है, हमने आपको बताया था जब आपका प्रेशर कांस्टेंट होता है तो उस समय चार्ल्स लॉ फॉलो करता है। और चार्ल्स लॉ के बारे में हमने बताया भी था, तो चार्ल्स लॉ का डेरिवेशन भी कराया था। तो जब यह प्रेशर कांस्टेंट है तो यह चार्ल्स लॉ को फॉलो करेगा। तो चार्ल्स लॉ को जब यह फॉलो करेगा तो यहाँ पर आपका होगा V one upon V two is equal to T one upon T two. V one upon V two is equal to T one upon T two हो गया। कैसे हो गया, हमने आपको बताया था कि यह जो है चार्ल्स लॉ को फॉलो कर रहा है, या आप लोग इसे लिख सकते हैं V one upon T one is equal to V two upon T two लिख सकते हैं। इतना कर लेंगे। फिर इसे थोड़ा और जब सॉल्व करेंगे तो आप लोग इसे और लिख सकते हैं या लिख सकते हैं आप लोग V two is equal to V one T two बटे टी वन आप लोग लिख सकते हैं। V two is equal to V one T two बटे टी वन आप लोग इसे लिख सकते हैं। अब यहाँ पर जो आपका क्या बोल सकते हैं टेम्परेचर, जो यहाँ टेम्परेचर टू पॉइंट पे है, टेम्परेचर लाइन तो यही दिखाई गई है आपको, टेम्परेचर लाइन यही तो है, टी जहाँ कांस्टेंट है, टी जो कांस्टेंट है यानी दो से तीन तक आपका टेम्परेचर को दिखाया गया है। तो यहाँ से जो टेम्परेचर दो पे रहेगा वही तीन पर तो रहेगा, यानी जो टी टू है वह बराबर है किसके, टी थ्री के, T two is equal to T three. तो हम क्या लिख सकते हैं, फिर इसे हम बराबर करके लिख सकते हैं वी वन टी टू की जगह अब हम लोग टी थ्री लिख सकते हैं, जो टी टू है इसकी जगह हम टी थ्री लिख सकते हैं, वी वन टी थ्री बटे टी वन, इतना हम लोग कर लेंगे। यानी आपको मिल गया क्या, आपको मिल गया V two is equal to V one T three बटे टी वन, इतना मिल गया, इतना मिल गया। इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, कहीं से इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, अपनी कॉपी में भी नोट डाउन कर लीजिए। ये एक से लेकर दो तक के लिए हो गया, यानी पथ जो है एक से दो के लिए आपका हो गया कांस्टेंट प्रेशर पर। अब देखेंगे दो से तीन यानी कांस्टेंट टेम्परेचर पर, तो उसके लिए क्या निकल कर आएगा उसको भी देखते हैं। तो उसको भी सॉल्व करते हैं, देखते हैं कैसे वह आपका होगा। P equal to C, इसको देखते हैं कैसे आपका यह होगा। तो यहाँ पर आप लोग लिखिएगा पथ दो से लेकर तीन के लिए, और ये क्या है, नियर टेम्परेचर यानी टी इज इक्वल टू क्या है, कांस्टेंट है। टी इज इक्वल टू क्या है आपका, कांस्टेंट है। तो टी जो है टेम्परेचर जब कांस्टेंट होता है तो उस कंडीशन में क्या होता है, जब आपका टेम्परेचर कांस्टेंट होता है तो आपका बॉयल्स का नियम फॉलो होता है। किसका नियम, बॉयल्स का रूल फॉलो होता है। तो बॉयल्स के रूल में क्या आता है, बॉयल्स में आता है P two V two is equal to आता है P three V three, P two V two is equal to P three V three आएगा, या P one V one is equal to P two V two आता है। लेकिन यहाँ पर हम इसको देख रहे हैं ना, पॉइंट टू और थ्री को लेकर चल रहे हैं ना, तो P two V two is equal to P three V three हो जाएगा, या यहाँ से आपका V two is equal to आ जाएगा P three V three upon में पी टू आ जाएगा। ठीक, अब यहाँ पर जो वन पे आपका प्रेशर है वही तो टू पर भी होगा क्योंकि यह कांस्टेंट है। तो आप लोग लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, जो आपका प्रेशर वन पे है वही आपका टू पर भी है, तो यानी आप लोग इसे लिख सकते हैं पी टू।
is equal to P one. क्या लिख सकते हैं, P two is equal to P one आप लोग लिख सकते हैं। यानी V two is equal to आपको मिल गया पी थ्री वी थ्री बटे वी वन। ये मिला आपको किसके लिए, ये आपको मिला है पथ दो से तीन के लिए, यानी जो ये पथ है दो से तीन के लिए, इस पथ के लिए आपको यह मिला है V two is equal to P three V three upon P one है। सॉरी, ये है आपका पी वन, क्या है आपका पी वन है। अब हमें देखना है कैसे, मान लीजिए आपका इक्वेशन नंबर टू है और जो पहले आया था वह आपका इक्वेशन नंबर फर्स्ट आया था, तो दोनों इक्वेशन को लिखते हैं और आगे हम सॉल्व करते हैं। तो मान लीजिए जो पहला इक्वेशन आपका आया, तो यहाँ से हम दोनों इक्वेशन लिखते हैं। जो इक्वेशन था V one T three upon T one is equal to P three V three upon P one, यही था। तो देखिए क्या था, कैसे आया ये। जैसे कि जो फर्स्ट इक्वेशन था वो इसके बराबर था, फिर से उसको लिख देते हैं ताकि आप लोगों को कोई कन्फ्यूजन ना हो। यानी जो फर्स्ट इक्वेशन आपका आया था वो आया था V two is equal to V one T three बटे टी वन, और जो सेकेंड आया था यानी वो भी आया था V two is equal to P three V three बटे पी वन। अब देखिए दोनों के जब लेफ्ट सेम है तो राइट भी सेम होने चाहिए, तो यानी लेफ्ट को हटा देते हैं, राइट राइट को लिखते हैं, यानी वी वन टी थ्री बटे T one is equal to P three V three बटे पी वन, इतना हो गया। अब इसी को हमें लेकर सॉल्व करना है, इसी को हमें लेकर सॉल्व करना है, तो कैसे कर पाएंगे, देखिए इधर उधर मल्टीपल करेंगे तो आपको यहाँ से मिलेगा वी वन पी वन बटे T one is equal to P three V three बटे टी थ्री, इतना हो जाएगा पी थ्री वी थ्री बटे T three, P one P one upon T one equal to P three V three बटे टी थ्री मिल जाएगा। अब इसी को थोड़ा और जब हम थोड़ा मॉडिफाई करेंगे और सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, इसे आप लोग सीधे सिंपल रूप में लिख लीजिए पी वन वी वन बटे T one is equal to P three V three बटे टी थ्री, इतना तो कर सकते हैं। अब देखिए जब सेम टू सेम आते हैं यानी पी वन वी वन बटे T one is equal to P two V two बटे पी थ्री या पी थ्री वी थ्री बटे टी थ्री, तो आपका क्या हो जाता है पी वी बटे T is equal to C, C का मतलब हो जाता है कांस्टेंट, यानी इसे आप लोग और भी लिख सकते हैं, जो कांस्टेंट है वो होता है P V by T is equal to R, इसे आप लोग लिख दीजिए कांस्टेंट, और जो कांस्टेंट है वह आर होता है, और यही जो है आपका फार्मूला प्रूव होता है जिसे आप लोग गैस नियतांक बोलते हैं, और इसे हम आर से रिप्रेजेंट करते हैं। यानी आपको मिल गया P V upon T is equal to R, ए आर जो है सी की जगह लिखा गया है क्योंकि C is equal to constant और जो आर है यही आपका गैस नियतांक कहलाता है। यहाँ आप लोग लिख सकते हैं P V is equal to R T, यही गैस का समीकरण होता है, सामान्य गैस समीकरण होता है। अगर मान लीजिए कोई द्रव्यमान है, मान लीजिए कोई द्रव्यमान है तो यम किलोग्राम द्रव्यमान के लिए आप लोग लिख सकते हैं P V is equal to M R T. बस आपका यही सामान्य गैस समीकरण हो जाता है। तो गाइस आज के लिए इतना ही था। आप लोग पूरा प्रूफ देख चुके हैं, कहीं पर कोई भी टॉपिक समझ में ना आया हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। अगर समझ में आया होगा तो अधिक से अधिक लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।